Hi everyone, welcome to Civils Maestro. आज नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त से ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त तक का करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। पहली न्यूज़ आइटम देख लेते हैं। So the first news item is about India और अफ्रीका के बीच में अभी एक डिफेंस डायलॉग कंक्लूड हुआ है। सो, इंडिया और अफ्रीका के बीच में जो डिफेंस डायलॉग हुआ है ये गांधीनगर गुजरात में ऑर्गेनाइज किया गया था और ये जो ट्वेल्थ डिफेंस एक्सपो 2022 वाली चल रही है उसी का एक हिस्सा था। सो, ये इंडिया और अफ्रीका का जो डिफेंस डायलॉग है आई ए डी डी, इसको डिफेंस एक्सपो के अंडर ही इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया था और ये जो डायलॉग है इसको दोनों गवर्नमेंट्स ने डिफेंस एक्सपो के अंडर डिसाइड किया था कि बाई एनुअली, मतलब हर दो साल बाद इसको कंडक्ट किया जाएगा। सो, इससे पहले जो डायलॉग हुआ था उसको लखनऊ में किया गया था और लखनऊ डिक्लेरेशन आई थी उसके बाद, और अब जो हुआ है उसके बाद गांधीनगर, गुजरात गांधीनगर में ही हुआ है। सो गांधीनगर डिक्लेरेशन इसके बाद जो डॉक्यूमेंट आया है उसको गांधीनगर डिक्लेरेशन बोल रहे हैं। सो ये आई ए डी डी जो है ये इसमें क्या किया जाएगा कि बेसिकली इंडिया और जितने भी अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं उनके बीच में एंगेजमेंट को इंक्रीज़ किया जाएगा कि कैसे दोनों कंट्रीज़ एक दूसरे की हेल्प कर सकती हैं। दोनों कंट्रीज़ नहीं, पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट और उसकी बहुत सारी कंट्रीज़ और साइड बाय साइड इंडिया, कि कैसे ये सब एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं कि वहाँ पे कैपेसिटी बिल्डिंग की जा सके, इन अ सेंस कि कैसे बेसिकली इंडिया हेल्प करेगा इन सारी कंट्रीज़ को कि यहाँ पे कैपेसिटी बिल्डिंग की जा सके, वहाँ पे जो पर्सोनल्स हैं उनको ट्रेन किया जा सके, कैसे उनकी कैपेसिटी को इंक्रीज़ करें कि वो डिफेंस के मामले में खुद ही सफिशेंट हो सकें, उनकी साइबर सिक्योरिटी के मामले में सेल्फ सफिशेंट हो सकें, उसके अलावा मैरीटाइम सिक्योरिटी और टेररिज्म को काउंटर करने के लिए उनको हेल्प की जाए। ये first ever India Africa defence minister ministerial conclave जो है ये लखनऊ में किया गया था पहला वाला, ठीक है, in conjunction of defence expo 2020 वाली के अंडर। सो मैंने पहले बताया कि दो साल के पीरियड के बाद हो रहा है, पहले 2020 में हुआ था, लखनऊ डिक्लेरेशन आई थी उसके अंडर, उसके बाद अब हुआ है और अब वाले के बाद गांधीनगर डिक्लेरेशन नाम का एक डॉक्यूमेंट बाहर आया है। गांधीनगर डिक्लेरेशन में बोला जाएगा कि कैसे अफ्रीका और इंडिया डिफेंस और सिक्योरिटी पार्टनरशिप जो है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो इंडिया और अफ्रीकन कंट्रीज़ जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर हैं। अगर हमें इंडियन ओशन रीजन जो है उसमें अगर हमें मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंक्रीज़ करना है, मैरीटाइम एनवायरनमेंट को और ज़्यादा सिक्योर करना है ताकि पायरेसी के इंसिडेंसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो मर्चेंट बोट्स के साथ, मर्चेंट शिप्स के साथ और इन जनरल नेवी की शिप्स के साथ। सो उसके लिए इंडियन ओशन रीजन में हमें सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए अफ्रीका और इंडिया दोनों को मिलके काम करना पड़ेगा। इसके अलावा इंडिया ने ऑफ़र किया कि इंडिया और अफ्रीका सिक्योरिटी फेलोशिप एक प्रोग्राम इंडिया प्रोवाइड करेगा जिसके अंडर अफ्रीकन कंट्रीज़ जो हैं उनके एक्सपर्ट्स को हम अपने Manohar Parrikar institute of defence studies जो है उसमें हम उनके पर्सोनल्स को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे ताकि उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो सके।
नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो है वर्ल्ड हेल्थ समिट के बारे में। सो वर्ल्ड हेल्थ समिट जो है ये एक एनुअल इंटरनेशनल हेल्थ कॉन्फ्रेंस है। सो वर्ल्ड हेल्थ समिट 2022 वाली ये बर्लिन जर्मनी में अभी ऑर्गेनाइज की गई थी। पहली बार ऐसा हुआ था कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की समिट भी चल रही थी और उसके साथ साथ जर्मनी ने ये वर्ल्ड हेल्थ जो समिट है इसको भी ऑर्गेनाइज करवाया था। और इस समिट के अंडर क्या क्या बातें की गई कि हमें एक्सचेंज जो है गुड प्रैक्टिसेस का एक्सचेंज जो है उसको स्ट्रेंथन करना है, इनोवेटिव सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने हैं हेल्थ चैलेंजेस के लिए ग्लोबल लेवल पे, और ग्लोबल हेल्थ को ऑल इन ऑल एक पॉलिटिकल इशू बनाना है कि इंटरनेशनल लेवल पे हेल्थ को भी एज वेरियस अदर पॉलिटिकल जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी तरह हेल्थ को भी एक पॉलिटिकल इशू की तरह डिस्कस किया जाए, उसमें ऐसी एनर्जी भरी जाए कि जैसे United Nation sustainable development goal जितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उतना ही ज़रूरी हमारे लिए हेल्थ का इकोसिस्टम भी हो जाना चाहिए, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के मामले में है, चाहे वो इंफॉर्मेशन को डिस्पर्स करने के मामले में है, चाहे वो बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करने के मामले में है, चाहे बेस्ट मेडिकेशंस को डिस्कस करने के मामले में है, चाहे इंटरनेशनल लेवल पे लैब्स को बनाने के लिए उनकी फंडिंग करने के मामले में है। तो हेल्थ को प्रायोरिटाइज करना है ऑल इसके स्टेक होल्डर्स को यूटिलाइज करके। वर्ल्ड हेल्थ समिट 2022 वाली जो है इसमें ग्लोबल लीडर्स ने बहुत सारे ने कमिट किया है कि वो 2.54 बिलियन रुपीज़ जो है वो प्रोवाइड करेंगे पोलियो की इरेडिकेशन के लिए। इसके अलावा बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन जो है वो ग्लोबल पोलियो इरेडिकेशन इनिशिएटिव में वो भी उन्होंने भी पैसा प्लेज किया है। रोटरी इंटरनेशनल क्लब और उसके अलावा यूएस और जर्मनी और फ्रांस की जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने भी बात किया है कि पोलियो को इरेडिकेट करने के लिए वो भी पार्टिसिपेट करेंगे। और सारे के सारे जितने भी कोर पार्टनर्स हैं, उसके स्टेक होल्डर्स हैं, उन सबको एक सेटअप के ऊपर लेके आया जाएगा। वर्ल्ड हेल्थ समिट जो है ये 2009 में फाइंड की गई बॉडी है, उसके बाद से ये काम कर रही है। ये एक काफ़ी यूनिक इंटरनेशनल स्ट्रैटेजिक फोरम है हेल्थ के मामले में और ये बर्लिन में बेस्ड है, जर्मनी में। इसके अलावा इसका मेन पर्पस ये है कि सारे के सारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, साइंस है, साइंस है, उसके अलावा प्राइवेट प्लेयर्स हैं, प्राइवेट सेक्टर है, सिविल सोसाइटी है, उन सबको जो किसी भी सेक्टर में काम कर रहे हैं हेल्थ के मामले में, जैसे कि प्राइवेट जो बॉडीज़ हैं वो लैब्स बना रही हैं, वैक्सीन रिसर्च कर रही हैं या फिर किसी भी तरीके की हेल्थ के सेक्टर में रिसर्च कर रही हैं, सिविल सोसाइटी जो है वो इरेडिकेशन में कैंपेन जनरेट करने में हेल्प कर रही है, गवर्नमेंट्स जो हैं वो पॉलिसीज़ बना रही हैं, ठीक है, या फिर जितने भी और सारे के सारे एरियाज़ हैं या पॉलिटिशियन जो हैं ये एक ओपिनियन जनरेट कर रहे हैं, तो ये सारे के सारे स्टेक होल्डर्स को एक कॉमन प्लेटफॉर्म के ऊपर लेके आना जो है इस इस बॉडी का मेन एम है, ताकि सभी की हेल्थ को इम्प्रूव किया जा सके। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है one health joint plan of action के बारे में।
ये एक क्वाड्रीपार्टाइट एक फ्रेमवर्क है कि वन हेल्थ नाम का एक हम स्टेटस लेके आना चाहते हैं। ये पाँच साल की एक काइंड ऑफ एक जॉइंट हेल्थ एक्शन प्लान है जिसमें सारे के सारे, चाहे वो ह्यूमन है, चाहे वो एनिमल है, चाहे प्लांट है, चाहे इकोसिस्टम है, सबकी हेल्थ को बीच में एक सस्टेनेबल बैलेंस बनाने की कोशिश की जाएगी कि क्योंकि अगर आपका एनवायरनमेंट जो है वो स्टेबल होगा, अगर आपका क्लाइमेट जो है वो स्टेबल होगा, तो ओवरऑल चाहे वो ह्यूमन है, चाहे वो एनिमल है, चाहे वो प्लांट है, चाहे वो इकोसिस्टम है, सबकी हेल्थ जो है उसको बूस्ट मिलेगा। वन हेल्थ जो है ये एक क्वाड्रीपार्टाइट मतलब चार ऑर्गेनाइजेशन का एक कोलैबोरेटिव फ्रेमवर्क है जो वन हेल्थ मतलब वन कॉमन हेल्थ की बात करता है। इसमें कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व हैं? United Nation Food and Agriculture Programme, Food and Agriculture Organisation F A O, इसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है, ये इसमें है। उसके अलावा U N E P United Nation Environment Programme synergise करेगी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन करेगी और World Organisation of Animal Health W O A H वोहा, ठीक है, ये भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी। वन हेल्थ जो है ये एक इंटीग्रेटेड यूनिफाइंग अप्रोच है जिसके चलते हम एक सस्टेनेबल बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ह्यूमन, एनिमल, प्लांट और इकोसिस्टम सबकी हेल्थ को इकट्ठे इंश्योर करवाया जा सके। Joint action plan one health का ये सरकारें या फिर ये सारी ऑर्गेनाइजेशन मिलकर एक फ्रेमवर्क बना रहे हैं। सो ये प्लान जो है ये एक फ्रेमवर्क क्रिएट करेगा और इंटीग्रेट करेगा सारे के सारे सिस्टम को ताकि हम आगे टाइम में आने वाली, चाहे ह्यूमन के मामले में, एनिमल के मामले में, प्लांट के मामले में, इकोसिस्टम के मामले में कोई भी जो आने वाले इश्यूज़ हैं, इमरजेंसीज होंगी, उनको बेटर तरीके से उनको एनालाइज कर पाएँ, उनको प्रिवेंट कर सकें, उनका अराइवल प्रिडिक्ट कर सकें और उनको रेगुलेट करके उनको कंट्रोल कर सकें। सो इंटरनेशनल लेवल पे हेल्थ के इश्यूज़ को, हेल्थ चैलेंजेस को मिटिगेट करना है, रीजनल लेवल पे फोकस करना है और कंट्री लेवल पे उसको और ज़्यादा डिटेल में स्टडी करना है। सो ये मेन इसकी मेन इसका एम है, ठीक है। इसके अलावा जो है जूनोटिक एपिडेमिक्स जो हैं उनके ऊपर फोकस होगा, एंडेमिक जूनोटिक डिजीज़ के ऊपर, जो specifically neglected neglected tropical diseases हैं उनके ऊपर इसका आस, एक काइंड ऑफ उसकी आई होगी, ठीक है। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस ना हो, मतलब उसके against this body, this framework will take care of this thing. और फूड सेफ्टी रिस्क, मतलब जैसे F A O food safety risk के लिए है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो है, यू एन ई पी जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है वो एनवायरनमेंट वाले एस्पेक्ट के लिए है, ठीक है। उसके अलावा जो डब्ल्यू एच ओ है या बाकी दूसरी बॉडीज़ हैं वो हमारा वेक्टर बॉर्न हेल्थ के लिए जूनोटिक एपिडेमिक्स या निगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीजेज, इन चीज़ों को डील करेगी। सो ये चीज़ है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है निहोनशु के बारे में। निहोनशु जो है बेसिकली अभी एक आ, क्या न्यूज़ आइटम क्या है पहले वो देख लेते हैं कि जापान की जो एम्बेसी है इंडिया में बेस्ड, उन्होंने एक जापान की ट्रेडिशनल ड्रिंक है, ठीक है, बहुत फेमस ड्रिंक है वहाँ पे, एक ये एक अल्कोहलिक बेवरेज है, उसके लिए इंडिया में जीआई टैग की मांग की है कि इंडिया में जीआई टैग प्रोवाइड किया जाए। और वैसे आपके इन्फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में फॉरेन आर्टिकल्स के लिए जीआई टैग प्रोवाइड किए जाते हैं, पहले भी नौ आर्टिकल्स के किए गए हैं, अब जापान ने डिमांड किया। अब निहोनशु जो है ये एक बेवरेज है जिसको राइस को यूज़ करके बनाया जाता है, राइस यूज़ होती है, उसमें पानी डालते हैं, वाटर यूज़ होता है। उसके अलावा एक स्पेशल इंग्रेडिएंट होता है, फंगल स्पोर्स होते हैं कोजिकिन नाम के, सो इनको ऐड किया जाता है और फिर ये एक यूनिक फर्मेंटेशन के मेथड से, जिसको पैरेलल मल्टीपल फर्मेंटेशन बोलते हैं, उसके थ्रू ये प्रोसीजर के थ्रू ये सारा का सारा मटेरियल जाता है और उसके बाद एक मतलब एक बेवरेज बन के आती है, एक अल्कोहलिक बेवरेज बन के आती है जिसको निहोनशु बोलते हैं। अब ये निहोनशु जो मेडिक जो एक ये अल्कोहलिक बेवरेज है, ये जापान में खुशी के फंक्शंस के ऊपर, चाहे वो फेस्टिवल है, कोई वेडिंग है, in fact in a sense की फ्यूनरल है अगर किसी का, तो उस केसेस में इसको कंज्यूम किया जाता है ओकेजनली। इन वैसे यूजुअली लोग जैसे अल्कोहल को करते हैं तो इसको डेली बेसिस पे भी लोग कंज्यूम करते हैं, ठीक है। और जापान में सेकंड सबसे ज़्यादा बिकने वाली ये ड्रिंक है जिसके लिए इन्होंने अभी जीआई टैग की रिक्वायरमेंट के लिए बोला है। अब अभी तक पहले नो फॉरेन प्रोडक्ट्स जो हैं जिनको D I G I tag India में प्रोवाइड किया जा चुका है जीआई रजिस्ट्री के द्वारा। जर्मन बियर मुनसेनर बियर को दिया गया है, गया है गोर्गोन्जोला, ठीक है, ये एक इटालियन वाइंड ब्लू कलर का चीज़ होता है, इसको दिया गया है। प्लेन प्लांट रेजिन्स होते हैं कियोस मस्थिहा, ठीक है, ये ग्रीस से आते हैं, इनको दिया गया है, ठीक है। अब इसके अलावा ज्योग्राफिकली इंडिकेशन टैग होते क्या हैं, जैसे सपोज़ कीजिए कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, ये ए एरिया में सपोज़ हम देखते हैं कि ये जैगरी है स्पेसिफिकली, देखिए ये जैगरी मान लो सिर्फ ए जगह पे मिलती है, ठीक है, ए जगह की जो जैगरी है उसकी बहुत सुपीरियर क्वालिटी होती है। सो ज्योग्राफिकल अगर इंडिकेशन का टैग मिल गया ए जगह की अगर जैगरी को, मान लो ए प्लेस की, मान लो कि ये जैगरी है, मुजफ्फरपुर की बात कर लेते हैं, मुजफ्फरपुर की ये जैगरी है, सो इसको जीआई टैग मिल गया। अब जो भी कोई बाहर के पर्सन है वो मुजफ्फरपुर नाम की, मतलब ए जो जैगरी है मुजफ्फरपुर जैगरी, वो नहीं बेच सकते हैं, उनको अपनी जैगरी बेचनी होगी और मुजफ्फरपुर जैगरी के नाम से सिर्फ मुजफ्फरपुर एरिया के लोग जो हैं वही उस जैगरी को बेच सकते हैं जो उसको ओरिजिनली प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ये इसकी, इससे क्या होगा कि दो पर्पस होंगे, एक तो जो मुजफ्फरपुर के किसान हैं जो जैगरी प्रोड्यूस कर रहे हैं उनका फ़ायदा होगा, और दूसरा फाइन क्वालिटी की जो जैगरी है वो लोगों को प्रोवाइड की जाएगी, वो लोगों को मिलेगी, ठीक है। सो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का पर्पस ये होता है कि एक साइन, एक प्रोडक्ट को उस एक पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर जो प्रोडक्ट पैदा होता है, जैसे यहाँ केस में जैगरी था मुजफ्फरपुर की, ठीक है, तो उसको एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन दी जाती है उसकी क्वालिटीज़ के बेसिस के ऊपर, उसकी रेपुटेशन के बेसिस के ऊपर, उसकी प्योरिटी के बेसिस के ऊपर, कि बाकी कोई बाहर के लोग उसी नाम से कोई गलत मतलब या फिर किसी और कम क्वालिटी की जैगरी या कोई भी और प्रोडक्ट उसको बेच ना सकें। सो ये क्वालिटीज़ जो हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं, ये एसेंशियल हैं किसी भी चीज़ को उस प्लेस का ओरिजिन प्रोडक्ट बोलने के लिए। और ये geographical indication tag, GI tag जो है, ये किसी भी प्रोडक्ट को दस साल के लिए दिया जाता है। सबसे पहली बार इंडिया में ये दार्जिलिंग टी को दिया गया था। उसके बाद ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो है ये ट्रिप्स Trade related aspect of intellectual property rights, ये एक अग्रीमेंट है जो डब्ल्यू टी ओ के अंडर हमने साइन किया हुआ है। उसके अंडर एक geographical indication and goods protection act 1999 वाला था, इसको भी इंडिया ने साइन किया है। और इस एक्ट के अंडर, इस एक्ट के आर्टिकल 23 और 24 के अंडर हम अपने कंट्री में प्रोडक्ट्स को जी I tag जो है वो प्रोवाइड करते हैं। और जी I tag दूसरी इन्फॉर्मेशन की बात की फॉरेन प्रोडक्ट्स को भी दिया जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है स्वदेश दर्शन के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है उस उन्होंने अभी स्वदेश दर्शन स्कीम जो है उसको रिवैम्प किया है ताकि हमारी कंट्री में सस्टेनेबल और रिस्पॉन्सिबल इंफ्रास्ट्रक्चर के डेस्टिनेशन बनाई जा सकें। अब स्वदेश दर्शन स्कीम है क्या? बेसिकली ये theme based circuit, theme based circuit की एक स्कीम है। इसमें क्या किया जाता है कि इंडिया में बहुत सारे सर्किट डिसाइड किए गए हैं, जैसे कि बुद्धिस्ट सर्किट है कि इन अ सेंस कि दो तीन स्टेट्स हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश है, बिहार है, ठीक है, या यूपी है, ये तीन स्टेट्स हैं। यहाँ पे बुद्धा की जितनी भी फेमस साइट्स हैं उन सबको कनेक्ट करने वाला एक ट्रेन होती है, ठीक है। सो इसको मतलब ये मान लो तीन साइट्स यहाँ पे हैं, तीन साइट यहाँ पे हैं, तीन यहाँ पे हैं, तो इन तीन को कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। सो इसको बोलते हैं कि बुद्धा का सर्किट, ठीक है। ऐसी कृष्णा का सर्किट है, राम का सर्किट है, अंबेडकर का सर्किट है, सिख रिलीजियस साइट्स वाला सर्किट है, जिसको जिनको अटैच किया जाता है ट्रेन के थ्रू। सो ये थीम बेस्ड सर्किट्स हैं। अब गवर्नमेंट का पुश ये है कि इन सभी स्टेट्स में ये जो मंदिर हैं या जहाँ पे भी जो टूरिस्ट के डेस्टिनेशन है, यहाँ पे सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट करनी है। स्वदेश दर्शन स्कीम जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मतलब हंड्रेड परसेंट इसमें जो पैसा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है इस स्कीम को, वो इस स्कीम को लागू करती है, इस स्कीम को रेगुलेट करती है। इस स्कीम में हमें क्या करना है कि हमें हमारी कंट्री में टूरिज्म के पोटेंशियल को इंक्रीज़ करना है। टूरिज्म का पोटेंशियल कैसे इंक्रीज़ होगा? अगर हम टूरिज्म के डेस्टिनेशन जो साइट्स हैं वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। सो ये है इस स्कीम के बारे में। इसको सरकार रिवैम्प करने की कोशिश कर रही है, ठीक है। ये देखिए बुद्धिस्ट सर्किट है और ऐसी अलग-अलग एनवायरमेंटल सर्किट है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट सर्किट है, ठीक है, या फिर जयपुर वा-, राजस्थान वाला सर्किट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं और इसका मेन पर्पस ये है कि ताकि लोकल जो लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाए, ठीक है, टूरिज़्म को डेवलप किया जाए, ठीक है। सो ये चार सारी चीज़ें जो हैं ये इस स्कीम का मेन आस्पेक्ट है। And also vocal for local होना भी इस स्कीम का एक आस्पेक्ट है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है वेब थ्री के बारे में। अब वेब थ्री है क्या? इंडिया मतलब you know पहले वेब वन था, ठीक है, जब कंप्यूटर आए आए थे, फिर वेब टू पॉइंट ज़ीरो आया। वेब टू पॉइंट ज़ीरो बोलते हैं कि जब इंटरनेट का आगमन होता है, ठीक है, जब इंटरनेट इंडिया में बहुत ज़्यादा आने लग जाता है उसको वेब पॉइंट टू बोलते हैं, टू पॉइंट ज़ीरो बोलते हैं, ठीक है। अब वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो आ गया। वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो का मतलब क्या है कि हमारी कंट्री में हमने ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, हमारी कंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा हमें मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है, आर्टिफिशियल चाहे इंटेलिजेंस है, ठीक है, या फिर, अ, जो क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है, बिटकॉइन टेक्नोलॉजी है, बिटकॉइन मतलब क्रिप्टो करेंसी के पीछे की टेक्नोलॉजी है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसको हमने इंक्रीज़ करना है ज़्यादा से ज़्यादा। अब इसमें क्या होगा, मतलब ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वाला जो तरीका है ना, इसको वेब पॉइंट थ्री बोल रहे हैं। Web 1.0 computer system, web 2.0 internet और वेब 3.0 अब जो आया है ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वाला जो ज़माना है, डिसेंट्रलाइज्ड लेजर वाला जो ज़माना है, इसको बोल रहे हैं वेब 3.0। सो वेब 3.0 जो है third generation world wide web technologies को बोला जा रहा है और ये टेक्नोलॉजीज़ जो है ये स्टिल अभी भी इवॉल्व कर रही हैं। अब इसमें देखिए क्या होता है कि सेंट्रलाइज्ड सिस्टम उस सिस्टम को बोलते हैं जहाँ पे एक सेंट्रलाइज्ड एंटिटी जो है ये पूरे सिस्टम को जब कंट्रोल करती है, one centralised entity to control a system. जैसे कि किसी कंट्री का फाइनेंशियल सिस्टम होता है, उसको सेंट्रल गवर्नमेंट उस कंट्री की जो होती है वो उसको रेगुलेटर कंट्रोल करती है। डिसेंट्रलाइज्ड में क्या होता है कि कोई भी एंटिटी किसी चीज़ को कंट्रोल नहीं करती है, ठीक है, there is no control. Her person जो है एक डिसेंट्रलाइज्ड रजिस्टर होता है, डिजिटल रजिस्टर होता है, डिजिटल लेजर बोलते हैं उसको, उसके अंदर हर पर्सन उसमें एंट्री कर सकता है और उस एंट्री को कोई भी डिलीट नहीं कर सकता क्योंकि कोई सेंट्रल कंट्रोलिंग अथॉरिटी नहीं है। लोग उसको, हर लोग जो भी उसको ऑपरेट कर रहे हैं वो सभी उसको मतलब जो है रेगुलेट कर रहे हैं अपनी अपनी तरफ से। So there is no single you know database और there is no मतलब there is no single entity to control the entire system, ठीक है। सो इसमें क्या होता है कि डिसेंट्रलाइज्ड ब्लॉकचेन होती है इंस्टेड ऑफ जैसे पहले सेंट्रलाइज्ड सिस्टम होता था उसकी जगह पे। अब इसमें चार मेन पिलर हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, सिमेंटिक वेब है, यूबिक्यूटी है मतलब यानी कि चेन रिएक्शन का सिंथेसिस, ठीक है, और थ्री डी ग्राफिक्स। तो ये चार मेन चीज़ें जो हैं इसमें आती हैं। जैसे एन एफ टी होते हैं, नॉन फंजिबल टोकन है, डिसेंट्रलाइज फाइनेंस है वो इसके अंडर आता है, क्रिप्टो करेंसी इसके अंडर आती है। सो ये सारी चीज़ें जो हैं इसके अंडर आती हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है मिशन डेफ स्पेस के बारे में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अभी एक इनोवेशन इनोवेटिव सॉल्यूशन मतलब डिफेंस फोर्सेस की जितने भी इश्यूज़ हैं, चैलेंजेस हैं कि उनको आर्टिलरी गन की मैन्युफैक्चर में प्रॉब्लम है, उनको डिफेंस और से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं उसको सॉल्व करने के लिए एक स्टार्टअप की स्कीम लेके आए हैं कि डिफेंस सेक्टर और स्पेस सेक्टर में हमें इंक्रीज़ करने हैं स्टार्टअप्स, ठीक है। अब इसमें क्या है, मिशन डेफ स्पेस जो है इसमें 75 चैलेंजेस को लिस्ट किया गया है। उन 75 चैलेंजेस को सॉल्व करने के लिए जो स्टार्टअप इंडस्ट्री है, मतलब डिफेंस फोर्सेस के लिए जो स्टार्टअप इंडस्ट्रीज़ हैं, वो जो लोग हैं मतलब वो स्टार्टअप्स लगाएंगे, ठीक है, इंडस्ट्री के थ्रू इनकी नीड्स को, मतलब जो भी मतलब ये 75 चैलेंजेस है, मैंने आपको जैसे एग्जांपल दिया है कि आर्टिलरी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इशू है, ठीक है, fine quality of defence equipments में प्रॉब्लम है, या जिस भी तरीके का डिफेंस इक्विपमेंट हम बना नहीं पा रहे हैं, तो उसको सिंथेसाइज करने के लिए डिफेंस फोर्सेस की नीड को सर्व करने के लिए स्टार्टअप्स जनरेट किए जाएंगे, डीआरडीओ उसमें पार्टिसिपेट करेगी साथ में। ये फर्स्ट टाइम है कि हम प्राइवेट इंडस्ट्री जो है उसको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि वो हमारी कंट्री में डिफेंस और स्पेस सेक्टर में पार्टिसिपेट करे आके। प्राइमरी प्रो, ये प्रोग्राम जो है इसका मेन फोकस होगा कि जो हमने 75 चैलेंजेस इशू लिस्ट किए हैं 3 डिफेंस सर्विसेज के लिए, उन सारे चैलेंजेस को ये सॉर्ट करने की कोशिश करेगा। अब जो ये मिशन डेफ स्पेस है इसके अंडर ये 75 चैलेंजेस जो हैं हमने ऑलरेडी एनलिस्ट किए हैं जिसके अगेंस्ट हमें इनोवेटिव सॉल्यूशंस चाहिए, ठीक है। सो ये न्यूज़ आइटम है इसके बारे में। अब ये जो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का, ये गवर्नमेंट ये हमारे इंडिया को फ्यूचर में आने वाली पॉसिबिलिटीज़ के लिए, स्पेस सेक्टर में, स्पेस डोमेन्स में आने वाली इश्यूज़ के लिए, ठीक है, या फिर आर्मी को, हमारी नेवी को, इन सबको जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनके लिए, मतलब उन उनकी फ्यूचर डिमांड्स के लिए, उनके चैलेंजेस के लिए हमारी कंट्री को प्रिपेयर करेगा, ठीक है। क्योंकि हम एंटरप्रेन्योर्स को और प्राइवेट सेक्टर को भी बुला रहे हैं कि देखिए कि एक होता है इकॉनमी सेक्टर, ठीक है, एक होता है बिजनेस और एक होता है डिफेंस किसी भी कंट्री का। हमने क्या किया है कि डिफेंस और बिजनेस को क्लब कर दिया है ताकि इंडिया में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो, इंडिया में इनोवेशन आए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्टार्टअप वाला इकोसिस्टम बने, ठीक है, और इंडिया फॉरेन कंट्रीज़ को भी ऐसी चीज़ें जो है वो धीरे धीरे सप्लाई करना स्टार्ट करे, ठीक है। सो ये है मेन uh, इसके बारे में। Space technology is also helping in shaping India की। देखिए स्पेस टेक्नोलॉजी ही जो है वो काफ़ी अच्छी है, ठीक है। सो हमारी जो स्पेस टेक्नोलॉजी है वो हमें हेल्प कर रही है कि वो इंडिया की मतलब काइंड ऑफ इंटरनेशनल लेवल पे डिप्लोमेसी में भी इंडिया को काफ़ी हेल्प कर रही है, ठीक है, कि हम इंटरनेशनली भी अपनी इमेज को इम्प्रूव कर रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि लोथल में एक नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा। पहले तो देखते हैं ये हेरिटेज कॉम्प्लेक्स होगा क्या। ये एक मतलब पहले वैसे यही देखते हैं कि लोथल है क्या। लोथल आपको पता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट है। ये जो है भोगावा नदी के किनारे के ऊपर बनी है और भोगावा नदी जो है ये साबरमती नदी की ट्रिब्यूटरी है और ये गल्फ ऑफ खंबात में है। इसके ऊपर बनी हुई थी। ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक पार्ट है। इसको गुजराती में ये जो वर्ड है ना लोथल, इसको माउंड ऑफ डेड बोलते हैं और सिंधी लैंग्वेज में मोहनजोदाड़ो को बोलते हैं माउंड ऑफ डेड। सो ये इसका थोड़ा सा डिफरेंस देख लीजिए, ठीक है। उसके अलावा लोथल जो है ये वर्ल्ड यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट, टेंटेटिव लिस्ट में है। इंडिया का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने इसको प्रोटेक्ट किया हुआ है। ये जो टाउन है यहाँ से मेनली यूज़ किया जाता था अरेबियन सी के थ्रू जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, वेस्ट नेशंस हैं, जो एशियन कंट्रीज़ हैं, मिडल ईस्ट वाली या सेंट्रल इंडियन वाली, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, उनके तक जो भी सामान एक्सपोर्ट किया जाता था या वहाँ से इंडिया में लाया जाता था तो इसी रूट के थ्रू लाया जाता था।
ये देखिए कि ऐसी थी कुछ ये लोथल सिटी। सो अब इस हेरिटेज कॉम्प्लेक्स के साथ क्या किया जाएगा कि इसमें मतलब you know कि इसको मिनिस्ट्री, सबसे पहली बात तो इसको ministry of shipping port and waterways इसको बना रही है। इसमें मिनी रिक्रिएशन की जाएगी कि हड़प्पन साइट वो कैसी दिखा करती थी। मेमोरियल थीम पार्क बनाई जाएगी, मैरीटाइम नेवी थीम पार्क बनाई जाएगी, क्लाइमेट थीम पार्क होगी, adventure and amusement theme park बनाई जाएगी और वर्ल्ड का टॉलेस्ट लाइट हाउस म्यूजियम भी बनाया जाएगा। ठीक है, इसमें 14 galleries highlighting India's maritime heritage, India की मैरीटाइम हेरिटेज को बताने वाली 14 गैलरीज भी बनाई जाएंगी। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है पोनगैमिया पिन्नाटा के बारे में। पोनगैमिया पिन्नाटा देखिए, ये एक ऐसा पेड़ होता है एक, ठीक है, एक ऐसे ऐसे पत्तों वाला एक पेड़ होता है। इस पेड़ के ऊपर एक फल उगता है या फिर एक फूल उगते हैं। ठीक है, ये जो पेड़ है इसका कार्बन डाइऑक्साइड को सीक्वेस्टर करने का मतलब उसको एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा अच्छी है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो क्लाइमेट चेंज एक्सपर्ट्स हैं या क्लाइमेट बॉडीज़ हैं उनकी अट्रैक्शन में आ चुका है पोनगैमिया पिनाटा नाम का प्लांट। पेपर के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि पोनगैमिया पिनाटा है क्या? ये एक प्लांट की वैरायटी है, एक ट्री की वैरायटी है जिसकी कैनोपी मतलब जिसका छाया का छत्ता जो होता है वो बहुत बड़ा होता है, बहुत घना होता है। ठीक है, इसको करून ट्री या मुल, मुल्लीकुलम ट्री या पोंगम या पोंगम ऑयल ट्री या इंडियन बीच भी इसको बोला जाता है। ठीक है, ये काइंड ऑफ एवरग्रीन ट्री है और मतलब you know और मतलब इसकी कैनोपी बहुत ज़्यादा होती है, इसकी जड़ें जो होती हैं दस मीटर तक डीप जाती हैं और जहाँ पे भी इसको लगाया जाए ये फूड क्रॉप के अगर इसको मतलब जैसे किनारे के ऊपर, खेत के किनारे के ऊपर भी लगाएं तो ये वहाँ पे फूड क्रॉप के साथ कुछ भी कम्पीट नहीं करता है, तो जिसकी वजह से बहुत अच्छा है। ये बायोडीजल में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि बायोडीजल प्रोडक्शन करता है ये पोनगैमिया जो है। ठीक है, मतलब ये वेस्ट प्रोड्यूस करता है जो उसको भी यूटिलाइज़ किया जा सकता है। ये फर्टिलाइज़र में हेल्प करने में हेल्प करती है क्योंकि ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है साथ में। ठीक है, हाई नाइट्रोजन सॉरी इसका कंटेंट होता है। ठीक है, सो ये सारी इसकी चीज़ें हैं। ठीक है, सो विथ द यूएन ने डिक्लेयर किया है कि 2021 से 2030 वाला जो हमारा साल डेकेड है ये इकोसिस्टम रिस्टोरेशन के लिए है। तो इसके चलते जो पोनगम है इसने भी मतलब बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस जो है इसने गेन किया है of lately. So this was about this news item. Next news item है इंटरपोल मेटावर्स के बारे में। अब इसको समझने के लिए एक चीज़ देखिए, जैसे आर्टिफिशियल मतलब जो वर्चुअल रियलिटी वाली, वर्चुअल रियलिटी उस सिचुएशन को बोलते हैं कि जब हम मान लो आप एक पर्टिकुलर जगह पे, ये एक मार्केट है मान लो, आप यहाँ पे प्रेजेंट नहीं हो लेकिन आप कुछ ऐसे बाइनोकुलर्स या ऐसे कुछ चश्मे या कुछ ऐसा इक्विपमेंट को यूज़ करो किसी एक खाली कमरे में बैठे हुए कि आपको ऐसा ही फील होगा कि आप जैसे उस मार्केट में हो या आप किसी जंगल में हो या उस गेम के अंदर आप घुस के खेल रहे हो। सो ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं कि आर्टिफिशियल मतलब you know कि एक मेटावर्स की सिचुएशन, मतलब जैसे वर्चुअल थ्री डी वाली सिचुएशन को जनरेट करना कि जहाँ पे आप किसी जगह पे हो नहीं लेकिन आपको लगता है कि वर्चुअली आप उसी जगह पे हो। सो इंटरपोल ने इस सिस्टम को यूटिलाइज करने के लिए कोशिश की है। पहले सबसे आइडिया 1992 में मतलब आया था कि इंटरपोल के पास कि इसको यूटिलाइज़ किया जा सकता है। तो इसके चलते अब क्या होगा कि मान लो दो कंट्री के पर्सनल को आपस में बैठ के किसी क्राइम के विद रिस्पेक्ट टू बात करनी है, तो इनको एक जगह से दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है, ये एक खाली कमरे में बैठे हो सकते हैं और ये वही सारी इक्विपमेंट्स को यूज़ करेंगे, वो चश्मे जैसी चीज़ को यूज़ करेंगे। जैसे ये देखिए इन फोटोज़ में आपको दिख रहा होगा इन्होंने यूज़ की हुई है, ठीक है। सो यहाँ पे यूज़ करेंगे और अपने सिलेक्टिव एवेटार या अपनी फ़ोटो को यूज़ कर सकते हैं या फिर किसी और अवतार एवेटार जैसी फ़ोटो को यूज़ कर सकते हैं और इनको ऐसा लगेगा कि ये इस कमरे में, ठीक है, यहाँ पे बाकी सारे ऑफिशियल्स के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहे हैं, उनके साथ डायरेक्टली बात कर रहे हैं ये, ठीक है। सो ये एक नई इन्वेंशन है, पहले भी इसको यूज़ करने का आइडिया आया है लेकिन अभी फाइनली इसको यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। अगर मतलब इसको इंटरपोल ने जैसे इसको लॉन्च किया है बाकी सारी वर्ल्ड की लॉ इन्फोर्समेंट इन्फोर्समेंट जो एजेंसीज हैं उनके लिए, ठीक है। सो इसमें क्या है, इंटरपोल ने मेटा, फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट और बाकी सबके साथ मिलके ये इनिशिएटिव लिया है। इसके चलते क्या होगा कि फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशंस जो है वो इम्प्रूव होंगी, पुलिस की जो पुलिसिंग कैपेबिलिटीज़ हैं वो इंक्रीज़ होंगी, इंटरनेशनल लेवल पे वेरियस जो बॉडीज़ हैं वो आपस में सिनर्जी क्रिएट कर पाएंगी, ठीक है, क्राइम सीन को स्टडी करना ईजी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसमें थ्री डी स्पेस को यूटिलाइज़ किया जा रहा है, वर्चुअल को यूज़, वर्चुअल स्पेस को यूज़ किया जा रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया जा रहा है और एक रियल जैसा एक एनवायरनमेंट बनाया जा रहा है। और उसके अलावा जो पर्सोनल्स हैं वो रिमोटली भी, ठीक है, उनको ऑफिस कई बार तो क्या होता है कि ऑफिस आने की ज़रूरत भी नहीं है, उनको ऐसा लिटरली अपने घर पे और रिमोट एरिया पे बैठ के लगेगा कि एज ए वो ऑफिस से ऑपरेट कर रहे हैं। सो ये चीज़ है। सो ये इसके बारे में था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है चंद्रयान थ्री के बारे में। चंद्रयान थ्री इसरो एक ने इस मिशन प्लान किया है अगस्त 2023 तक इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। चंद्रयान थ्री नाम का एक मिशन जो है ये मून के लूनर सरफेस के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, ठीक है। अब soft landing India first time जो है सॉफ्ट लैंडिंग करेगा मून के सरफेस के ऊपर या किसी भी स्टेलर बॉडी के सरफेस के ऊपर। अभी तक हमने हार्ड और क्रैश वाली लैंडिंग्स ही की हैं, सॉफ्ट लैंडिंग अभी तक नहीं की है। और ये जो चंद्रयान थ्री होगा इसका मेन पर्पस ये होगा कि जो एरिया मून का जहाँ पे आज तक सनलाइट नहीं पहुँची है, जैसे कि उसका साउथ पोल है, उस एरिया को स्टडी करना है। इसमें दो चीज़ें होंगी, लैंडर होगा, रोवर होगा। लैंडर जो है वो लैंड करेगा और रोवर जो है वो हंड्रेड किलोमीटर के डिस्टेंस से वहाँ पे इमेजेस को कैप्चर करेगा। इसके चलते हमें ये देखेंगे इस मिशन के थ्रू कि क्या मून के सरफेस के ऊपर आइस प्रेजेंट है या वहाँ पे कोई और मिनरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है, और अगर वहाँ पे आइस प्रेजेंट है तो उसमें हम पुराने जो एक्स मतलब पुरानी पहली जो प्लेनेटरी जो लाइफ थी उसके क्या उसमें कोई नए तरीके के या कोई एंशिएंट फॉसिल्स प्रेजेंट नहीं है, इन सब चीज़ों को ये स्टडी करेगा। अब मून के साउथ पोल के की क्या सिग्निफिकेंस है कि काफ़ी बड़ा एक शेडोड एरिया है, मतलब जहाँ पे बिलियंस ऑफ ईयर्स से लाइट नहीं पहुँची है, ठीक है। और साइंटिस्ट को लगता है कि बहुत चांसेस हैं कि वहाँ पे परमानेंट सोर्स ऑफ वाटर हो, और वहाँ पे देखना है कि क्रेटर्स वगैरह किसी और मेटीरियोराइट या किसी और बॉडी के मून के साथ टकराने की वजह से वहाँ पे कोई क्रेटर्स वगैरह तो नहीं बने हुए हैं, या फिर क्या वहाँ पे कोई मिस्टीरियस फॉसिल रिकॉर्ड तो नहीं है जो अर्ली प्लेनेटरी अरेंजमेंट के बारे में बताए। सो ये न्यूज़ आइटम थी। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट के बारे में दो हज़ार बाईस वाली। सो दो हज़ार सोलह से दो हज़ार इक्कीस के बीच में बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम एनवायरनमेंट क्लाइमेट चेंज के इवेंट जो है वो ट्रिगर हुए हैं, जिसकी वजह से फाइनेंशियल लॉस बहुत ज़्यादा हुआ है हमारी कंट्री में फार्मर्स को स्पेशली। ठीक है, क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट जो है ये मतलब you know कि काइंड ऑफ ये असेस करती है जी ट्वेंटी कंट्रीज़ की कंपैरेटिव परफॉर्मेंस कि क्लाइमेट एक्शन के विद रिस्पेक्ट टू सारी की सारी जी ट्वेंटी कंट्रीज़ ने क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस किए हैं, क्या उन्होंने हेल्प की है। देखिए ये ट्रांजिशन दिखाई हुई है कि अगर one point five to three और मतलब टू पॉइंट फाइव और थ्री इतना टेम्परेचर बढ़ता है हमारी अर्थ का परमानेंटली, तो ये चेंजेस देखने को मिलेंगे। ठीक है, पिक्टोग्राफिक फॉर्मेट में बताया। अभी इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया ने अपनी इनकम का 159 बिलियन यूएस डॉलर्स जो है वो लूज़ किया है। 5.4% जीडीपी हमने लूज़ किया है, ठीक है, एक्सट्रीम हीट की वजह से 2021 में। हीट एक्सपोजर कंट्री का जो है उसकी वजह से 167 बिलियन पोटेंशियल लेबर आवर जो है हमने लूज़ किए हैं और मतलब 5% जो है वो भी हमने मतलब प्रोडक्टिविटी हमारी डाउन हुई है और अगर 1.5 डिग्री तक टेम्परेचर बढ़ता है तो और प्रोडक्टिविटी जो है वो डाउन जाएगी। ठीक है, सो ये इसके बारे में है, ठीक है, इस रिपोर्ट के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है फॉरेन फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल्स के बारे में। सो फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल्स क्या है, अभी national commission for scheduled tribes जो है उन्होंने एक मतलब उन्होंने एक अपना कंसर्न रेज किया है कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो रूल हैं वो ट्राइबल लोगों के राइट्स को इन्फ्रिंज करते हैं। फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल बेसिकली वैसे है क्या, फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट के अंडर आए थे 1980 में। इसके अंडर क्या है, अब फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल के अकॉर्डिंग क्या है कि कोई भी जो पीपल है, मतलब you know कि अगर मान लो कोई ए नाम का पर्सन है, चाहे वो गवर्नमेंट है चाहे कोई वो बॉडी है, ठीक है, वो पर्सन मान लो कि उसने किसी भी फॉरेस्ट के स्ट्रेच के ऊपर उसने कोई फैक्ट्री लगानी है, उसने कोई ब्रिज बनाना है, उसने कोई रोड बनाना है, उसने कोई हाईवे निकालना है, या फिर इन जनरल माइनिंग ही करनी है, और मान लो ये माइनिंग जो है फॉरेस्ट के एरिया में आती है, वहाँ पे ट्रेडिशनल कोई जो कम्युनिटी है वो भी रहती थी। अब मान लो उसने इस एरिया में से उसने कि वहाँ पे लैंड यूटिलाइज करनी है अपने किसी भी इनमें से किसी भी एक पर्सनल काम के लिए, अब वहाँ से पेड़ उठाए जाएंगे, उस एरिया में डिफोरेस्टेशन होगी, वहाँ पे पेड़ काटे जाएंगे, तो अब ये पर्सन किसी और एरिया में जो है वो जाके फॉरेस्ट लगाएगा, ठीक है, मतलब इस एरिया की कॉम्पनसेशन करने के लिए उसे किसी और एरिया में जाके फॉरेस्ट उतने ही अमाउंट में पेड़ लगाने पड़ेंगे। सो इसको जो बोल रहे हैं, मतलब जिस और एरिया में इसको फॉरेस्ट लगाना पड़ेगा, पेड़ लगाने पड़ेंगे, उसको बोल रहे हैं कॉम्पनसेटरी एफोरेस्टेशन। तो इस केस में ये बोल रहे हैं कि जब नेशनल शेड्यूल ट्राइब का क्या इशू है कि आपने पेड़ तो एक जगह से दूसरी जगह लगा दिए, लेकिन पेड़ों की जिस बंदे की जो ज़मीन थी, ट्राइबल ट्रेडिशनल ट्राइबल की मान लो किसी पर लोगों की ज़मीन थी, उन लोगों की ज़मीन तो चली गई ना। मान लीजिए आप महाराष्ट्र के नॉर्थ से पेड़ काट के महाराष्ट्र के साउथ में आपने पेड़ तो लगा दिए, लेकिन जो शेड्यूल ट्राइब वहाँ रह रही थी, जो उस लैंड को यूज़ कर रही थी, उस लैंड से अपना खाना पानी ले रही थी, उस ट्राइब का क्या हुआ, वो थोड़ी ना साउथ ऑफ महाराष्ट्र में उसके साथ माइग्रेट करेगी। सो उनका ये कंसर्न है, ठीक है। सो इनका मतलब ये बात बोली है कि इन्होंने बोला है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो फॉरेस्ट लैंड के डेवलपमेंट मतलब अपने कमर्शियल प्रोजेक्ट लगाने के चक्कर में क्या कर रही है कि वो मतलब you know tribal लोगों को उनके राइट से इन्फ्रिंज करवा रही है, मतलब ट्राइबल लोगों के राइट को छीन रही है उनसे, ठीक है। और मतलब एक फॉल्सिफिकेशन की तरह वो मतलब you know कि एक गलत तरीके से एफोरेस्टेशन को प्रमोट कर रही है। अब मतलब एफोरेस्टेशन को प्रमोट करना गलत कभी भी नहीं होता, लेकिन जो ट्रेडिशनल ओनर हैं उनको लैंड नहीं मिल रही है, ठीक है, उनको लैंड वो रिक्लेम नहीं कर पा रहे हैं। अब फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी बनेगी, इसके अंडर क्या है कि अगर मान लो किसी पर्सन ने फाइव हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड, ठीक है, फाइव हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड को डाइवर्ट किया है किसी भी पर्पस, पर्पस के लिए, ठीक है, सो उसके लिए एक फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी बनाई जाएगी। For forest land beyond five hectare approval for diverting the land, approval अगर मतलब उस लैंड को डाइवर्ट करना है, पाँच हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड को डाइवर्ट करना है, ठीक है, सो अप्रूवल जो है उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट एक कमेटी बनाएगी, उस कमेटी को बोलेंगे फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी, ठीक है। अब एक बार अगर फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी बन गई है और उसको लगता है कि मान लो कि एक प्रपोजल जो है कि इसको येस बोल देनी चाहिए, ठीक है, अगर इसको लगता है कि ये लैंड यूज़फुल काम के लिए यूज़ होगी तो ये प्रपोजल को येस कर सकती है, उसके बाद ये प्रपोजल जो है स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा, ठीक है। अब स्टेट गवर्नमेंट जो है, ठीक है, अब स्टेट गवर्नमेंट जो है मतलब जिस स्टेट में लैंड लोकेटेड है वहाँ पे जाएगा। अब स्टेट गवर्नमेंट जो है वो जब इंश्योर करेगी कि फॉरेस्ट राइट एक्ट के अंडर ये मतलब जो बात है ये ठीक है, तो उस केस में फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी जो है वो अप्रूवल प्रोवाइड करेगी फ्यूचर के, फ्यूचर में किसी भी पर्सन को यूज़ करने के लिए, और उसके साथ साथ उससे लिखवाएगी यूज़र से कि he must provide compensatory land for reforestation, कि ये लैंड जो उसको दी जा रही है उसके बदले में वो पर्सन जो है वो कॉम्पनसेटरी लैंड प्रोवाइड करेगा। उसके अलावा जो नेट प्रेजेंट वैल्यू है उस लैंड की, मान लो, ठीक है, जो दस से पंद्रह लाख पर हेक्टेयर के बीच में ही होती है, ज़्यादा नहीं होती है, ऑल्दो प्राइस मार्केट में ज़्यादा हो सकता है, लेकिन दस से पंद्रह लाख के बीच में जो रेट है पर हेक्टेयर का, वो पर्सन वो प्रोवाइड, वो भी प्रोवाइड करेगा, लैंड भी देगा और साथ में उसका पैसा भी देगा, रेट भी देगा, ठीक है। सो ये था इसके बारे में। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा एक और एस्पेक्ट भी है, ये रूल्स जो अपडेट किए गए हैं इसमें क्या है कि new rules also make provision for the private parties to cultivate plantation. इसके अब नए रूल्स के अंडर क्या है कि अब मान लो कि ए पर्सन ने फैक्ट्री लगाई और उसको ए फॉरेस्ट मतलब उसको लैंड चाहिए, अब फॉरेस्टेड लैंड जिसके ऊपर पेड़ लगाएगा वो, ठीक है, कॉम्पनसेशन के फॉर्मेट में। अब इसके अंडर नए रूल्स के अकॉर्डिंग क्या है कि मतलब कल्टीवेशन प्लांटे कल्टीवेट प्लांटेशन मतलब प्लांटे लोग एक बिजनेस बना सकते हैं कि वो प्लांट्स को उगा सकते हैं, ठीक है, मतलब कि पहले से ही उगा के प्लांट तैयार के रख करके रखें कि अगर कोई कंपनी मान लो जैसे ए है, इसने यहाँ पे ये ये वाली लैंड इसको चाहिए, ठीक है। तो एक तो ये पंद्रह लाख वाला वो रेट देगा और साथ साथ ये यहाँ से इन लोगों से बने बनाए फॉरेस्ट जो है उसको खरीद लेगा कि मैंने अपने कॉम्पनसेटरी फॉरेस्टेशन की है, ठीक है। सो ये चीज़ है। So there is absence of wording of the tribal. तो इसमें अब दिक्कत क्या है कि इसमें ट्राइबल्स का कोई से नहीं है। इसको ज़मीन चाहिए थी, कैंप मतलब जो ट्राइबल एडवाइजरी कमेटी जो है उसने येस किया या जो भी किया उसने, मान लो वैसे वो नो भी कर सकती है, लेकिन अगर उसने येस किया, स्टेट गवर्नमेंट के पास गया, स्टेट गवर्नमेंट ने येस किया, इसको लैंड भी मिल गई, इधर से इसने फॉरेस्ट भी खरीद लिए, बीच में ट्राइबल जो एरिया था उनका क्या, ठीक है, ट्राइबल लोगों की डिमांड तो एड्रेस हुई नहीं, ठीक है। सो अब इसमें क्या है कि इसमें एक और बात बोली कि ग्राम सभा का पहले से ही होता था कुछ, लेकिन अब ग्राम सभा जो है, जो एक्चुअल में ट्राइबल लोगों की रिप्रेजेंटेशन होगी जिसमें, उसका भी कोई से नहीं है इसमें, ठीक है। सो ये था न्यूज़ आइटम के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है जी ट्वेंटी का रिलीजियस फोरम के बारे में। ये फर्स्ट एवर काइंड ऑफ एक फोरम है इंडोनेशिया में। अभी ग्लोबल जी ट्वेंटी की मीटिंग चल रही है। जी ट्वेंटी की मीटिंग के साइड बाय साइड ये करेंगे आर ट्वेंटी की मीटिंग, मतलब रिलीजियस ट्वेंटी जी ट्वेंटी के जो मेंबर्स हैं उनके जो रिलीजियस मेंबर हैं वो भी इसमें करेंगे। ये मीटिंग को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं नहदतुल्लाह उलामा, ठीक है। ये इंडोनेशिया के वन ऑफ द मोस्ट मतलब इन्फ्लुएंशियल इस्लामिक थिंक टैंक हैं। सो ये इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और इसका मेन पर्पस ये क्या है कि इंटरनेशनल लेवल पे रिलीजियस ग्रुप्स के बीच में, अलग-अलग रिलीजियस ग्रुप्स के बीच में हमें हारमोनियस रिलेशंस जो हैं उनको और ज़्यादा ठीक करना है, कंसीलिएशन बढ़ाना है, ब्रदरहुड और पीस को डेवलप करना है। मतलब मेन पर्पस ये है कि हमने कम्युनलिज्म को कम करना है, तो उसके लिए ये थिंक टैंक की मीटिंग करवाई जा रही है। सो ये न्यूज़ आइटम है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है वायरल स्पिल ओवर के बारे में। ये थोड़ी सी हेडिंग देख लीजिए, गलत हो गया, ठीक है। वायरल स्पिल ओवर के बारे में ये बोला जा रहा है कि जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज बढ़ रहा है, जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो वायरल के स्पिल ओवर का चांस भी बढ़ता जा रहा है। जैसे हम देखेंगे कि पिछले कुछ सालों में हमने बहुत ज़्यादा देखने को मिला कि बहुत ज़्यादा डिजीज़ेज़ के विद रिस्पेक्ट टू वायरस जो है, बहुत सारी वायरल आउटब्रेक्स आए हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिजीज़ेज़ के आउटब्रेक हुए हैं। तो ये बोला जा रहा है कि आने वाले टाइम में ये चीज़ जो है और भी बढ़ेगी। अब ये चीज़ कैसे, क्या, क्यों, क्या रीज़न बोल रहे हैं कि देखिए जैसे अगर क्लाइमेट चेंज होगा उससे क्या होगा कि बहुत ज़्यादा गर्मी आएगी, गर्मी से मतलब टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, गर्मी होगी, टेम्परेचर बढ़ेगा ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने से, उससे क्या होगा कि जो पोलर आइस कैप्स हैं, ठीक है, जो बहुत ज़मानों पहले जो जम चुके थे, बिलियंस ऑफ ईयर पहले जो पानी जम चुका था, तो वो पानी जब पिघलेगा, जो बर्फ़ पिघलेगी, तो बर्फ़ के पिघलने के साथ उस टाइम पे जो कुछ वायरस या बैक्टीरिया उस बर्फ़ में कैद हो गए थे, कैप्चर हो गए थे उस ज़माने के, वो भी खुल जाएंगे, ठीक है, वो भी मतलब आज़ाद हो जाएंगे। जब वो आज़ाद हो जाएंगे तो वो वही लोगों को इम्पैक्ट करेंगे ना। तो इसके लिए, इसकी वजह से बोला जा रहा है कि आने वाले कुछ टाइम में जो आर्कटिक जोन है, ठीक है, आर्कटिक जोन है कनाडा की, ठीक है, जो नदर्न आइलैंड्स हैं आर्कटिक ओशन के, ठीक है, या फिर जो कनाडा का नदर्न एरिया है या फिर आर्कटिक रीजन के जो आइलैंड्स हैं, उनमें आने वाले टाइम्स में क्या होगा कि धीरे धीरे उन एरियाज़ में मतलब पेंडेमिक्स के लिए वो हॉटस्पॉट बन जाएंगे, वहाँ पे पेंडेमिक्स बढ़ जाएंगी। ये न्यूज़ आइटम है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है पाकिस्तान को अभी एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया है।
capf जो है वो एक मतलब पहले देख लेते हैं कि capf क्या है। capf बेसिकली एक बॉडी है, financial action task task force. ये वर्ल्ड की मतलब टेररिज्म फाइनेंसिंग वॉचडॉग बोलते हैं कि टेरर फाइनेंसिंग ना हो किसी भी दुनिया के कोने में, उसको ध्यान रखने के लिए उसको मतलब वॉचडॉग की तरह एक बॉडी प्रेजेंट है इंटरनेशनल लेवल पे। ये एक intergovernmental international decision making body है। इसको 1989 में एस्टैब्लिश किया गया था, जी सेवन की जब समिट हो रही थी पेरिस में, तो उसमें इसको बनाया गया था। इसके लिए इस, इसकी वजह से इसका सेक्रेटेरिएट जो है वो भी पेरिस में है। इसका मेन पर्पस क्या है कि वर्ल्ड में हमें मनी लॉन्ड्रिंग को इसने कम करना है, उसके अलावा टेरर फाइनेंसिंग जो है उसको भी कम करना है। इंडिया जो है 2010 में इस बॉडी का मेंबर बना था, थर्टी फोर्थ मेंबर। ये जो बॉडी है दो लिस्ट बनाती है, एक को ग्रे लिस्ट बोलते हैं, एक को ब्लैक लिस्ट बोलते हैं। पहले कंट्रीज को ग्रे लिस्ट में डालते हैं, अगर फिर भी वो नहीं मानती हैं, मतलब गलत काम करने बंद नहीं करती हैं, जैसे कि टेरर फाइनेंसिंग या मनी लॉन्ड्रिंग, तो उसको देन ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। ग्रे लिस्ट में क्या होता है कि वो कंट्रीज़ जो सेफ हेवन की तरह काम करती हैं टेरर फंडिंग के मामले में, मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में, उसको ग्रे लिस्ट में डालते हैं, ठीक है। या ब्लैक लिस्ट में उन कंट्रीज़ को डाला जाता है जो कम्प्लीटली नॉन कोऑपरेटिव टेरिटरीज होती हैं या नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज़ होती हैं, जो बिल्कुल नहीं मानती हैं, ठीक है, बिल्कुल भी अग्री नहीं करती हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ, ठीक है। सो ये कंट्रीज़ जो है इनको अलग अलग लिस्ट में डाला जाता है। अब ग्रे लिस्ट में डालने का क्या नुकसान क्या है? ग्रे लिस्ट में डालने की वजह से क्या होता है कि जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, एडीबी है, ये इनके ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शन लगा सकते हैं। जब इनको मान लो कोई लोन चाहिए आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एडीबी से, तो इनको लोन लेने में, एक्सेस करने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, इनको ईजिली लोन नहीं मिलता है। इंटरनेशनल ट्रेड के केस में इनको बॉयकॉट किया जाता है, ठीक है, और इनका इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो भी डिक्रीज़ हो जाता है। सो, पाकिस्तान को पहले ग्रे लिस्ट में रखा गया था, लेकिन अब उसकी मतलब क्योंकि फाइनेंशियल कंडीशन वहाँ पे ख़राब है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे फ्लडिंग भी हुई थी, तो जिसकी वजह से इसको मतलब और बाकी सारे कारणों की वजह से इसको ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ग्रेट इंडियन बास्टर्ड के बारे में। सो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो राजस्थान का स्टेट बर्ड है, ठीक है। ग्रेट इंडियन बास्टर्ड पहले काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होते थे, ये फ्लैट ग्राउंड्स के ऊपर रहते हैं, ठीक है, पहले खुले में दिख जाते थे, लेकिन अब इनकी पॉपुलेशन सिर्फ 150 रह गई है। इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड बोल रहे हैं, मतलब ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है आईयूसीएन की लिस्ट के अंदर। अभी क्या है कि पाकिस्तान के चोलिस्तान जो डेजर्ट है वहाँ पे देखने को मिला है ग्रेट इंडियन बास्टर्ड। अब इससे ऐसा लगने को लगा है कि जैसे इंडिया की डेजर्ट नेशनल पार्क जो है राजस्थान के जैसलमेर और बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में फॉल करती है डेजर्ट नेशनल पार्क, तो यहाँ से जो ये ग्रेट इंडियन बास्टर्ड है यहाँ से ये चोलिस्तान वाले डेजर्ट में माइग्रेट कर रहा है, मतलब अपना हैबिटेट को चेंज कर रहा है, क्योंकि हमारी कंट्री में इसकी कंजर्वेशन नहीं हो रही है, ठीक है। सो ग्रेट इंडियन बास्टर्ड जो है इसको कैप्टिव कैप्टिविटी में इसको ब्रीड किया जाता है और ये टोटल 150 रह गए हैं, ठीक है, हमारी कंट्री में, राजस्थान में स्पेसिफिकली, और ये 95% है इसकी टोटल पॉपुलेशन का। मतलब देखिए कि इतना ज़्यादा कम इसकी अमाउंट रह गया है। इसको मेन खतरा क्या है, इसको सबसे बड़ा खतरा जो है कि बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चरल लैंड बढ़ा दी गई है, जिसकी वजह से इसके लिए हैबिटेट नहीं बचा है। लोग इसकी पूचिंग करते हैं, मतलब इसको मारा जाता है। उसके अलावा इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से इसके ग्राउंड जहाँ पे ग्रेज करता था, रहता था, उसको वो कम हो गए हैं बहुत ज़्यादा। सबसे इंपॉर्टेंट कि पावर लाइंस बिछा दी गई हैं जो, ठीक है, तो पावर लाइंस के साथ, क्योंकि ये बर्ड है थोड़ा सा भी उड़ेगा तो पावर लाइंस के साथ, मतलब क्योंकि ज़्यादा ऊंचा नहीं उड़ता है, ठीक है, तो पावर लाइंस के साथ टकरा के इसकी डेथ हो जाती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो इसकी वजह से ये दिक्कत आ रही है। सो, इसकी कैप्टिव ब्रीडिंग होती है डेजर्ट नेशनल पार्क में, ठीक है, ताकि इसका नंबर को मेंटेन किया जा सके। ये शेड्यूल, ये जो है Indian wild life protection act 1972 के अंडर शेड्यूल वन में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है, आईयूसीएन की क्रिटिकली एंडेंजर्ड वाली लिस्ट में आता है, ठीक है। सो ये है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में, and this is the great Indian bustard, ठीक है। और ये डेजर्ट नेशनल पार्क में मिल, मिलता है। ये डेजर्ट नेशनल पार्क जो है ये इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, और ये जैसलमेर और बाड़मेर जो डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान की, वहाँ पे मतलब एक्सटेंडेड है। और ये पार्क जो है ये माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए काइंड ऑफ ये एक हेवन है। So this is it from my side. I hope you people liked it. Please share it with your friends and, uh, see you next time with some more exciting news items. Thank you so much.